Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं टमाटर की मीठी चटनी की recipe. सिंपल सी recipe के साथ कुछ ही मिनटों में बहुत ही मज़ेदार चटनी बनकर तैयार होती है। इस चटनी के लिए हमने यहाँ पर चार टमाटर लिए हैं। वज़न में ये 300 ग्राम जितने हैं। तो टमाटर को हमने रफली चॉप कर लिया है और अब हम मिक्सी में इसका फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। और अब हमने एक पैन में एक tbsp तेल गरम कर लिया है। इसमें एक चौथाई टीस्पून जीरा डाल के जीरे को चटकने देंगे। और अब हमने जो टमाटर का पेस्ट बनाकर रखा है उसे हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने टमाटर का बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट बनाया है। और इसी के साथ हम इसमें कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। तो पाउडर मसालों में हमने यहाँ पर लिया है एक टीस्पून सौंफ का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक या फिर हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला और एक चौथाई टीस्पून काला नमक। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे तीन tbsp चीनी। आप यहाँ पर चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और अब हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर इसे तब तक पकाएँगे जब तक कि टमाटर का पानी पूरी तरह सूख ना जाए और टमाटर का कच्चापन दूर ना हो जाए। और पकने के दौरान बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। वैसे सिंपल सी recipe के साथ बहुत ही बढ़िया चटनी बनकर तैयार होती है। आप इसे पकोड़े पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। और एक बार चटनी बनने के बाद आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में रख के एक हफ्ते तक फ्रीज़ में स्टोर भी कर सकते हैं। तो चटनी को मीडियम फ्लेम पर पकते हुए 20 मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि चटनी कितनी गाढ़ी हो गई है और टमाटर का सारा पानी ड्राई हो चुका है। और ये सारे मसाले टमाटर के साथ अच्छे से भून चुके हैं और इसमें से तेल भी रिलीज़ होने लगा है। और अब हमारी चटनी सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।